ॐ नमः शिवाय। Durlabh Samagri को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिले। अगर हमारे ग्रुप में आप शामिल होना चाहते हैं तो ग्रुप के लिंक को आप यहां पर ढूंढ सकते हैं और आप उस पर क्लिक करके हमारे ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय। आज मैं आपको बताऊंगा कि जन्माष्टमी के पावन पर्व पर आप क्या कर सकते हैं जो कि आपके लिए सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा या असरदार होगा। सबसे पहली बात तो ये है कि जन्माष्टमी का त्यौहार एक बहुत ही पावन त्यौहार है। इसमें आप किसी भी प्रकार का कोई भी अगर आप उपाय करते हैं तो वो भी आपको दूसरे दिन के मुकाबले ज़्यादा लाभ देगा। और क्योंकि कृष्ण जो कि सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, अहिंसा परमधर्म कहा जाता है, तो उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आप प्रेम प्रसंग में फंसे हैं या आपकी जो प्रेम की गाड़ी है वो आगे नहीं बढ़ रही, तो जन्माष्टमी पे आप बहुत कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे कि आप अपने प्रेम को वापस पा सकते हैं। आप सिर्फ कृष्ण का ध्यान लगाएं, राधा कृष्ण का ध्यान लगाएं और उनमें लीन हो जाएं, अपनी सारी चिंताएं उन्हें दे दीजिए और आप यकीन नहीं करेंगे कि चमत्कार होने शुरू हो जाएंगे। आजकल के समय में आप देखेंगे यूट्यूब पे आपको तरह तरह की वीडियो मिलेंगी। दो मिनट में आपको चमत्कार मिलेगा, एक सेकंड में चमत्कार मिलेगा, पल भर में चमत्कार मिलेगा, ये कर लो तो तभी के तभी हो जाएगा। तो ये तो सरासर अंधविश्वास है, धोखा है। ऐसा कुछ भी नहीं होता कि तभी के तभी चमत्कार आपको देखने को मिले। ये चीज़ें काम करती हैं लेकिन इनमें समय लगता है। और यूट्यूब पे तो आजकल ऐसा हो गया है कि सही चीज़ मिलना ना के बराबर है, नामुमकिन सा साबित होता है सही चीज़ को ढूंढ पाना। और बहुत से ऐसे भी चैनल हैं जो सही चीज़ बताते हैं लेकिन उनमें भी कहीं ना कहीं कमी है। देखिए, पूरा ज्ञान कहीं नहीं मिलता। मेरे चैनल में भी आपको पूरा ज्ञान नहीं मिलेगा, हर जगह कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी रहती है। लेकिन जितना हमसे हो सकता है हम आपको सारी जानकारी देते हैं। मान लीजिए आप किसी को बहुत प्रेम प्रसंग में पड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा आप उसको प्रेम करते हैं और आप चाहते हैं कि कुछ भी हो जाए वो मुझे मिल जाए, इसमें लड़का या लड़की कोई भी हो तो आप एक काम करिए, आप दो फ़ोटो निकलवा लीजिए, अपनी और उनकी, मतलब अपनी एक और उनकी भी एक। उन दोनों फ़ोटो को जो उनके जो फेस होते हैं, जिस तरफ उनकी जो प्रिंटिंग होती है, उसको दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख दीजिए। जो बैक साइड है वो सफ़ेद रहना चाहिए, पीछे का जो हिस्सा है वो सफ़ेद रहना चाहिए और उसके पीछे आपको एक स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक आप लाल मार्कर से बना सकते हैं। स्वास्तिक बनाने के बाद दूसरी साइड जो फ़ोटो है लड़की की, उसके भी पीछे बना दीजिएगा और दोनों को चिपका दीजिएगा। चिपकाने के बाद उसको रोल बना लीजिए या फिर कैसे भी फोल्ड करके किसी भी भारी चीज़ जो कि वज़नदार हो उसके नीचे रख दीजिए। काफ़ी उसका वज़न होना चाहिए, मतलब जैसे कि आप बेड के जो पाए होते हैं उसके नीचे रख सकते हैं या किसी भी भारी चीज़ के नीचे रख सकते हैं, जिससे कि वो फ़ोटो दबी रहे, दोनों आपस में मिले रहें। तो ये भी बहुत जगह देखा गया है कि बहुत कारगर साबित होता है। इसमें कोई मंत्र पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये एक तरह से yantra की तरह काम करेगा। सिर्फ आपको उसकी फ़ोटो और अपनी फ़ोटो दोनों को आपस में चिपकाना है। आ, उसकी फ़ोटो और आपकी फ़ोटो एक दूसरे से चिपक जाएं अच्छी तरह से, आप ये पहले देख लें। चिपकने के बाद उसको फोल्ड पहले उस पर लिख दीजिए मार्कर से, स्वास्तिक बना दीजिए अच्छे से, और उस दोनों तरफ स्वास्तिक बनने के बाद उसको आपको वेट के नीचे रखना है। ये तो रही वो बात अगर आप किसी को प्रेम प्रसंग में चाहते हैं। कुछ रिश्ते ऐसे भी होते हैं कि हम किसी को प्रेम करते हैं और हम उसे पाना चाहते हैं, लेकिन हम कभी गलत चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना चाहते, यानी कि हम उसे चाहते हैं कि वो दिल से प्यार करे। जब पूजा पाठ से किसी को हासिल किया जाता है तो वो दिल से नहीं, वो दिमाग से होता है। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। लेकिन आजकल इतना कलयुग है कि हर तीसरा इंसान, अगर आप किसी को दिल से प्यार करते हैं तो कोई ना कोई उसे आपसे छीनने में लगा ही रहेगा। अगर वो दिल से नहीं छीन सकता तो फिर वो पूजा पाठ कराएगा और आपसे दूर कर देगा, क्योंकि कलयुग है और कलयुग में भी अंत का समय है, तो परेशानी आना तो बनता ही है। तो मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप किसी को चाहते हैं तो जन्माष्टमी के दिन राधे श्याम से आप उनके बारे में बता सकते हैं, आप अपनी मन की बात उनके सामने रख सकते हैं, आपकी मदद ज़रूर होगी। और मैं एक बात आपको ज़रूर कहना चाहूँगा, किसी को vashikaran करके हासिल करना और किसी को दिल से दिल जीत के हासिल करना, ये दोनों बहुत ही अलग-अलग चीज़ें हैं। अगर आप सही मायने में देखें तो अगर आप किसी को प्यार करते हैं और कोई परेशानी ना हो तो आपको vashikaran करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आजकल ऐसा है कि बिना vashikaran के भी काम नहीं बनता। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप अपनी समझ से काम लीजिए, जहाँ पर आपको लगे कि आपको vashikaran करने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे मत करिए, क्योंकि vashikaran करने से दिमाग के ऊपर असर पड़ता है। और अगर एक व्यक्ति के ऊपर आप बार-बार vashikaran करते हैं तो हो सकता है वो अपना दिमागी संतुलन भी खो बैठे, और ऐसे बहुत से केसेस देखे गए हैं।
तो आप जितना हो सके अगर किसी को चाहते हैं तो आप जो मैंने पानी वाला आपको बताया है एक्सपेरिमेंट, वो करिए। वो इतना अच्छा है कि उसमें कोई भी नुकसान नहीं है। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो तंत्र मंत्र के चक्कर में न जाने कहाँ कहाँ भटकते हैं और फिर भी उनका काम नहीं बनता। देखिए, आप अपने प्यार को पाने के लिए सिर्फ एक कोशिश करिए। अगर आप मेरी बात माने तो मैं यही कहूँगा कि अपने प्यार को पाने के लिए सिर्फ एक कोशिश करें। आप अपने प्यार को पाने के लिए सिर्फ एक कोशिश करिए और उसके बाद सब ऊपर वाले पे छोड़ दीजिए। किसी के पीछे हाथ धो के नहीं पड़ा जाता, क्योंकि हो सकता है अगर आप किसी को दिलो जान से प्यार करते हैं और वो आपको नहीं मिल रहा, तो हो सकता है कोई और आपको मांग रहा होगा और उसकी पूजा या उसकी इबादत में इतनी शक्ति होगी कि वो आपको किसी और का होने ही नहीं देगा। लेकिन जब हम किसी को प्यार करते हैं तो हमारी आंखों के सामने पर्दा आ जाता है, हमें कुछ भी दिखाई नहीं देता, उसकी गलतियां नहीं दिखाई देती, सिर्फ उसकी अच्छाइयाँ दिखाई देती हैं। और यही होता है। तो सिर्फ आप एक कोशिश करिए, उसके बाद उसे छोड़ दीजिए। अगर वो आपके नसीब में होगा तो उसे सृष्टि अपने आप आपके पास ले आएगी, कुदरत आपको उससे मिलाने के सारे रास्ते खोल देगी। और अगर वो आपके नसीब में ही नहीं है तो आप कुछ भी कर लीजिए, वो आपको नहीं मिलेगा। किसी ने हमसे पूछा था कि सरकारी नौकरी के लिए क्या करें, तो देखिए, सरकारी नौकरी पाने के लिए अपने बुद्ध को पहले स्ट्रॉन्ग करिए। बुद्ध का बहुत बड़ा रोल होता है इसमें। और आप जब सो के उठें तो सबसे पहले धरती को आप प्रणाम कीजिए और अपना जो राइट पैर है वो ज़मीन पे रखिए। घर से बाहर निकलते हुए भी राइट पैर आपका बाहर होना चाहिए। और गाड़ी जब आप चलाएं, एक्टिवा या कार या जो भी आप चलाएं, तो पहले वो आगे चलनी चाहिए पीछे जाने के बजाय। लोग करते हैं गाड़ी को रिवर्स करते हैं फिर ले जाते हैं। तो जब आप इंटरव्यू देने जाएं तो उस दिन आपको सबसे पहले वो आगे चलानी है और फिर पीछे आप कर सकते हैं उसको, थोड़ा सा आगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। तो इस तरह से ये उपाय करिए, बहुत ही सरल है और देखिए चमत्कारी रिजल्ट्स मिलते हैं। इन छोटी-छोटी चीज़ों में बहुत बड़ी शक्ति होती है। सिर्फ बात आती है आपके समझ की। कहते हैं मानो तो गंगा माँ, नहीं तो बहता पानी। जो मानते हैं उनको चीज़ें भी मिलती हैं और जो सोचते हैं ये सब बकवास है तो फिर उनके साथ कुछ भी नहीं होता, क्योंकि जो कुछ भी होता है हमारे थॉट्स से ही होता है। हमारे जो वाइब्रेशन होती हैं जो हम बाहर छोड़ते हैं, वही चीज़ें जो है सृष्टि में बदलाव लाती हैं। और, और अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं या आप कुछ भी हमें बताना चाहते हैं तो कमेंट के सेक्शन में आप लिख सकते हैं। कुछ भी आपकी प्रॉब्लम हो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, या आप कुछ हमें बताना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे भी ऐड हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं। हालांकि ग्रुप अभी फुल हो चुका है, लेकिन हमारी कोशिश है कि हम तीसरा ग्रुप भी आप लोगों के लिए बनाएं, क्योंकि आ, मैंने एक ग्रुप बनाया था वो फुल हो गया, फिर दूसरा बनाया वो भी भर गया, क्योंकि लोगों की संख्या इतनी ज़्यादा है। तो अभी तीसरा ग्रुप आपके लिए बनाया जा रहा है। और मैं आपको अंत में इतना ही कहूँगा कि देखिए, ऊपर वाले पे विश्वास रखिए, क्योंकि ऊपर वाले का जो मास्टर प्लान होता है वो कोई नहीं जान सकता कि वो क्या कब कहाँ कर दे। लेकिन इतना ज़रूर याद रखिए कि वो जो करता है वो हमेशा हमारे हित में ही करता है।
याद रखिएगा, जैसा ऊपर वाला चाहता है वैसा होने दीजिए, उसके अगेंस्ट मत करिए। अगर वो आपकी ज़िंदगी में किसी को ला रहा है तो उसे आने दीजिए, या वो किसी को आपकी ज़िंदगी से निकाल रहा है तो उसे जाने दीजिए। आप सभी को और आपके परिवार को जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। मैं आपसे यही चाहता हूं कि आप बढ़ चढ़कर हमारी वीडियोस को देखें, समझें, प्रैक्टिकल में करें और जो आपको रिज़ल्ट आता है वो कमेंट सेक्शन में या व्हाट्सएप पर हमें दें। और क्योंकि सबको रिप्लाई मिलना एक बार में थोड़ा मुश्किल है, एक दिन के मैसेज हमारे पास पाँच हज़ार छः हज़ार मैसेज एक दिन में आते हैं तो रिप्लाई करना मुश्किल होता है। लेकिन फिर भी मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपको रिप्लाई करूं। और कोई भी वीडियो जो आप चाहते हैं कि इस टॉपिक पे बनाई जाए या फिर कुछ भी आप बोलना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन के माध्यम से या फिर हमें व्हाट्सएप पर आप बिना झिझक के बता सकते हैं। ईमेल आईडी है हमारी Durlabh Samagri at Gmail dot com, आप उस पर भी हमें मेल कर सकते हैं। ज़िंदगी में हमेशा याद रखिएगा कि ऊपर वाले को छोड़कर और कहीं दिल लगाया तो अंत में पछताना ही पड़ेगा। ओम नमः शिवाय।